नमस्कार, इस साल हमें काफ़ी किसानों की शिकायत मिल रही कि चने में फूल नहीं आ रहे हैं या जो फूल आ गए उनसे फलियां नहीं बन रही हैं। तो इस वीडियो रिपोर्ट में हम जानेंगे कि चने में इस साल फलाव क्यों नहीं आ रहा है, फूल क्यों नहीं ठहर रहे हैं और इसका क्या इलाज है, क्या हमें वास्तव में स्प्रे करने की ज़रूरत है या नहीं है। देखिए, ये चने की फसल हमारी करीब ढाई महीने की है, इसने काफ़ी अच्छी बढ़वार ले रखी है, लेकिन इसमें आप देख पा रहे हो कि बहुत अच्छा फलाव नहीं है और जो फूल हैं वो भी बिल्कुल सफ़ेद सफ़ेद हो रखे हैं, ये इनमें दाना नहीं बनेगा। इसका क्या कारण है? देखिए, चने की फसल में जब भी जनवरी के महीने में जब वो फसल दो से ढाई महीने की होती है, तब यदि तापमान 10 से 15 डिग्री सेल्सियस से नीचे है तो उसमें जो फूल आए हुए हैं वो खिर जाएंगे और नए फूल बनने की संभावना बहुत कम होती है। और जो फूल हैं वो भी बांझ होके गिर जाएंगे, उनसे भी फलाव बढ़ने की बहुत, उनसे भी फलियां बनने की संभावना बहुत कम हो जाती है। उसका कारण ये है कि जब तापमान 10 से 15 डिग्री सेल्सियस से नीचे होता है तब जो आपका फूल का नर भाग होता है, जिसको हम पोलन बोलते हैं, वो बांझ हो जाता है, वो स्ट्राइल हो जाता है। और उसका कारण ये रहता है कि जो पोषक तत्व होते हैं, जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, उनका पौधे के अंदर मोबिलाइजेशन नहीं हो पाता है कम तापमान की वजह से। और कहीं न कहीं ये भी देखा गया है कि जब काफ़ी कम तापमान होता है तो कुछ ऐसे हार्मोन्स पौधे में पैदा हो जाते हैं, जैसे कि एब्सिसिक एसिड, जिसको ABA बोलते हैं, उसकी वजह से इसमें फलाव ठहरता नहीं है और जो आपका पोलन है वो स्टेराइल रह जाता है। तो ऐसे में किसान बिल्कुल परेशान ना हो। जब तापमान आपका बढ़ेगा 15 डिग्री सेल्सियस से ऊपर जैसे ही तापमान जाएगा, इसमें जो फलाव आएगा वो ठहरेगा भी और उससे फलियां भी बनेगी। हाँ, कई बार किसानों की ये शंका रहती है क्या आपकी बार चने का बहुत कम उत्पादन रहेगा। हाँ, लगता ऐसा है कि चने का उत्पादन थोड़ा कम रह सकता है। उसका कारण ये है कि जो जनवरी का महीना है वो ही मेन उसमें ही फूल आते हैं, फलियां बनती हैं। उस टाइम में यदि बहुत कम तापमान रहता है तो उससे जो आपके फूल हैं उनसे फलियां नहीं बन पाती हैं कम तापमान की वजह से, जिससे ये आ, आप कह सकते हैं कि थोड़ा चने का उत्पादन कम रह सकता है। लेकिन एकदम से शॉर्टेज आप नहीं कह सकते, क्योंकि यदि थोड़ी ठंड लंबे टाइम तक रह गई तो वो भरपाई हो जाएगी। तो ऐसे में मैं किसानों को सलाह दूंगा कि आप लोग आनन फानन में या किसी गलत आ, आ, किसी के बहकावे में आके कुछ भी स्प्रे ना करें जब तक आप कृषि विशेषज्ञ की सलाह न ले लो, क्योंकि इसमें कुछ भी स्प्रे करने की ज़रूरत नहीं है। पौधे का नेचुरल फिनोमिना होता है, उसका एक प्राकृतिक तरीका होता है, उसमें फूल आएंगे, फलाव होगा जब उसको कंजीनियल तापमान मिलेगा। तो जैसे ही अब तापमान बढ़ेगा, 15 डिग्री सेल्सियस से ऊपर जाएगा, इसमें फूल भी आएंगे, फलाव भी बनेगा। तो आप परेशान ना हो, बिना किसी कृषि विशेषज्ञ की सलाह के आप इसमें कुछ भी स्प्रे ना करें। हो सकता है कि आप कुछ हार्मोन या कुछ न्यूट्रिएंट या कुछ और पेस्टिसाइड गलत तरीके से इस्तेमाल यदि कर देंगे तो आपकी चने की फसल में आपको फ़ायदे की बनिस्बत नुकसान हो सकता है। मैं मेरी बात को नट सेल में यही कहूँगा कि यदि तापमान काफ़ी कम है जनवरी में तो नो डाउट इसमें फूल कम रहे होंगे, जो फूल बने हैं उनमें भी फलियां नहीं बनी होगी, लेकिन जैसे ही तापमान 15 डिग्री सेल्सियस से ऊपर जाएगा इसमें फलाव रुक जाएगा, फलाव आएगा और थोड़ी सी लंबी ठंड रह गई तो उम्मीद है कि अपने उत्पादन भी बहुत ज़्यादा इस पे पर, इससे प्रभावित नहीं होगा। तो आप बिना किसी कृषि विशेषज्ञ की सलाह कोई भी गलत केमिकल इसमें इस्तेमाल नहीं करें। नमस्कार, जय हिंद।